गीता के आठवें अध्याय पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। सातवें अध्याय की चर्चा हमने पिछली बार की थी। सातवें अध्याय का नाम है ज्ञान विज्ञान योग। यह जो आठवां अध्याय है, उसको कहा गया है अक्षर ब्रह्म योग। क्यों कहा गया है, उस पर हम लोग थोड़ा सा चिंतन करेंगे। सातवें अध्याय के अंत में दो श्लोक हैं। इन दोनों श्लोकों की चर्चा हमने पिछली बार की थी और कहा था कि इन दोनों श्लोकों का विशद अर्थ हम बाद में करेंगे, जब आठवें अध्याय की चर्चा करेंगे। वे दो श्लोक हैं, जरा मरण मोक्षाय मामाश्रित्य यतन्ति ये, ते ब्रह्म तद्विदुः कृत्स्नम् अध्यात्मं कर्म चाखिलम् साधिभूताधिदैवं मां साधियज्ञं च ये विदुः प्रयाणकालेऽपि च मां ते विदुर्युक्तचेतसः। भगवान कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं कि जरा मरण मोक्षाय माम आश्रित्य यतन्ति ये, जो जरा और मरण से मुक्ति पाने के लिए मेरा आश्रय लेके यत्न करते हैं, साधना करते हैं या प्रयास करते हैं। जरा अर्थात बुढ़ापा। बुढ़ापा बहुत बड़ा रोग है और मृत्यु तो है ही। मृत्यु तो मनुष्य को प्राप्त होती ही है। तो मृत्यु से मुक्त होने का क्या मतलब? कि बुढ़ापे से मुक्ति मिल जाए, मृत्यु से मुक्ति मिल जाए। यदि मन के भीतर में आशा भरी हुई हो, बल भरा हुआ हो और भीतर में ज्ञान लबालब भरा हुआ हो, तो ये दोनों प्रकार के त्रास मनुष्य को त्रस्त नहीं करते हैं। बुढ़ापे का कष्ट शारीरिक कष्ट तो होता है, पर बुढ़ापे का अधिक कष्ट मानसिक होता है। आप विवेचन करके देखेंगे कि शरीर नहीं चल रहा है, यह जो बुढ़ापे का कष्ट प्रत्यक्ष दिखाई देता है। पर यदि हमारा मानसिक बल अच्छा है तो शरीर का कष्ट हमें उतना दुखी नहीं बनाता। वस्तुतः अधिकांश मनुष्य तो मानसिक रूप से परेशान रहते हैं। बुढ़ापा मानसिक कष्ट हमारे भीतर लाता है। और यह जो मृत्यु की बात कही गई है कि मृत्यु जब आनी होगी तब तो वह आएगी ही, उसको तो कोई रोक नहीं सकता। जब मनुष्य की मौत है तो वहां पर उससे छुटकारा है ही नहीं। पर यदि मनुष्य के मन में ऐसा बोध हो जाए, जिसको हम ज्ञानात्मक बोध कहते हैं, तो हर क्षण हमें मृत्यु का कष्ट जो सताता रहता था उससे हमें मुक्ति मिल सकती है।
मैंने एक बार एक घटना का उल्लेख आपके सामने किया था। तब मैं वशिष्ठ गुफा में था। पहली बार मैं जंगल में गया। वहां पर जंगली जानवरों की चीत्कार सुनने को मिलती। भालू भी मैंने पहले ही दिन रात को देखे। शेर की दहाड़ सुनाई पड़ती थी। उस समय वह बहुत भयावना जंगल था, अभी भी है। ऋषिकेश से 23 किलोमीटर की दूरी पर बद्री केदार जाने के रास्ते पर अवस्थित है। वहाँ बहुत घना जंगल था। अभी तो वहाँ पर कुछ बस्तियाँ भी आ गई हैं। तो मैं यह कह रहा था कि उस समय मुझे बहुत डर लगता था। साधना के लिए वहाँ पर गया था। स्वामी पुरुषोत्तमानंद जी महाराज वहाँ पर थे, जिनकी उम्र उस समय इक्यासी साल की थी और वे लगभग 40 वर्षों से वहीं पर निवास कर रहे थे। उन्हें जब मालूम पड़ा कि मुझे भय लगता है तो उन्होंने मुझसे कहा कि अपना समय गंवाने के लिए तुम यहाँ क्यों आ गए? जिसको डर लगता हो वह आत्म साधना कैसे कर सकता है, और तुम क्यों करना चाहते हो? जब तुम्हें यह डर ही नहीं छोड़ रहा है तो तुम वापस चले जाओ। हमारा समय तुम नष्ट करते हो, अपना समय भी तुम गंवाते हो, वापस चले जाओ। और तब भीतर में बड़ी वेदना आई कि देखो तो मुझे कितना डर लग रहा है। मैंने उनसे प्रार्थना की कि मुझे एक मौका और यहाँ रहने के लिए दे दें, पर उन्होंने कहा कि नहीं, इससे हम लोगों का समय नष्ट हो रहा है। तुम आठ नौ दिन से यहाँ हो, पर भय की भावना को ही जीत नहीं सके, इसलिए तुम्हारा यहाँ साधना का कोई मतलब नहीं है, वापस जाओ। मैनेजर को बुलाकर कहा कि देखो, इस ब्रह्मचारी को जो भी बस ऋषिकेश की ओर जा रही होगी उसमें बिठा देना। तब तो मैं रो पड़ा। मैंने कहा, महाराज एक और अवसर दे दीजिए, अब आपको कोई शिकायत नहीं रहेगी। उन्होंने कहा कि रोने धोने से कोई साधना होती नहीं है। और फिर मैनेजर महाराज ने जब मेरी तरफदारी की तो उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम्हें एक और अवसर देते हैं, सिर्फ एक बार, इसके बाद नहीं। बाद में एकांत में बुलाकर पूछा, तुम्हें डर किस बात का लगता है, क्यों इतने भयभीत होते हो? मैं कुछ उत्तर नहीं दे पाया। इसका क्या उत्तर दूं कि मुझे डर किस बात का लगता है? उन्हीं ने उत्तर में कहा कि तुम्हें डर मृत्यु का लगता है। तुम मौत से डरते हो ना? यही तो डर लगता है कि जंगल में कहीं चले गया तो बाघ या जंगली जानवर आ जाएगा। इसीलिए डरते हो कि तुम गुफा में हो और रात में कोई जंगली जानवर आकर तुम्हें चोट पहुंचा सकता है। आखिर अधिक से अधिक क्या होगा? यही ना कि तुम्हारी मौत हो जाएगी। तुम्हें इसी बात का डर लगता है।
मैंने भी मन ही मन विचार करके देखा कि डर तो मौत का ही लगता है। उन्होंने फिर समझाते हुए कहा कि देखो, अगर तुम्हारे कपाल में जंगली जानवर के हाथों मौत बनी हुई हो, तब तो दिन में जब तुम शौच करने जाते हो तब भी कोई जानवर तुम पर हमला कर सकता है। नहाने के लिए जब तुम गंगा में जाते हो तो वहां पर आकर तुम पर आक्रमण कर सकता है, क्योंकि तुम हर समय गुफा के भीतर बंद तो नहीं रहते। यदि तुम्हारे कपाल में जंगली जानवर के हाथों मौत न बनी हो, तब रात में वह जानवर तुम्हारे पास आकर बैठकर तुम्हें सूंघ भी जाए तो भी तुम्हारा बाल भी बांका नहीं होगा। इस तर्क पर विश्वास करते हो? तर्क तो बहुत सरल था, अविश्वास करने लायक कोई बात तो थी नहीं। तो मैंने कहा कि महाराज, यह तर्क तो ठीक लगता है। उन्होंने कहा कि बस फिर इसी तर्क पर तुम ध्यान करो, बाकी ध्यान की प्रक्रिया छोड़ दो। इसी पर हरदम तुम ध्यान करो कि यदि तुम्हारे कपाल में जंगली जानवर के हाथों मौत लिखी हो तो कभी भी वह तुम्हें मार सकता है, और अगर न लिखी हो तो रात में वह तुम्हारे पास आकर बैठेगा तो भी तुम्हें कोई हानि नहीं पहुंचेगी। इस पर तुम ध्यान तो करो जरा। हमने इस पर ध्यान किया और उनकी कृपा से भय दूर हो गया। मनुष्य की मौत तो एक बार होती है, पर वह सिर्फ उसके भय से ही कितने बार मारा जाता है। यही मैं बताना चाहता था। भगवान का यह कहना कि मरण से मोक्ष मिलेगा, इसका तात्पर्य यही है कि हम जो बारंबार मरते हैं, क्षण प्रतिक्षण मरते रहते हैं, इस बारंबार मृत्यु के बोझ से हमें छुटकारा मिल जाता है। बुढ़ापे की भावना से हमें छुटकारा मिल जाता है, और यह जो मृत्यु की भावना है उससे हमें मुक्ति मिलती है। यहाँ पर भगवान कहते हैं कि मेरा आश्रय लेकर साधना करने से साधना में अहंकार नहीं आ पाता, क्योंकि भगवान ही हमारे आश्रय हैं, वे ही एक हमारे अवलंब हैं। ऐसा मानकर यदि साधना करें, अर्थात पुरुषकार हो रहा है और पुरुषकार के साथ साथ यह भावना भी बन रही है कि प्रभु, यह शरीर रूपी यंत्र तुम्हारी कृपा से कार्य कर रहा है, तुम्हारा आश्रय मैंने लिया है, तो इस प्रकार प्रभु का आश्रय लेके कार्य करने से अहंकार उत्पन्न नहीं होगा। यदि हम ईश्वर का आश्रय न लें और हम अपने अहंकार के बल पर साधना करते चलें, ऐसा सोचें कि मैं कितनी तपस्या करता हूँ, कितना जप करता हूँ, कितनी साधना करता हूँ, तो यह अहंकार बहुत खतरे का कारण बनता है, क्योंकि तनिक भी विघ्न पड़ा, मुझे संभालने के लिए कोई आधार नहीं है। असफलता मिली कि मैं टूटने लगता हूँ।
इसीलिए यहाँ पर भगवान कहते हैं कि जो मेरा आश्रय लेकर प्रयत्न करते हैं, किसके लिए? जरामरण मोक्षाय, जरा और मृत्यु से मुक्ति के लिए जो प्रयत्न करते हैं, ते ब्रह्म तद विदुहु, वे उस ब्रह्म को जान लेते हैं। कृत्स्नम अध्यात्मम, समूचे अध्यात्म को जान लेते हैं। कर्म चाखिलम, समस्त कर्म को जान लेते हैं। कैसे जानते हैं? साधिभूताधिदैवं माम साधियज्ञं च ये विदुः। अधिभूत, अधिदैव और अधियज्ञ के साथ जानते हैं। जो मुझे जानते हैं उनका क्या होता है? प्रयाण कालेपि च माम ते विदुर्युक्त चेतसः। मृत्यु के समय भी वे समाहित चित्त वाले मुझे जानते हैं। मानो मृत्यु हो रही है, फिर भी उनको मेरा ही बोध बना रहता है। ऐसा कहकर सप्तम अध्याय का अंतिम श्लोक उन्होंने समाप्त कर दिया। फिर से समझने की दृष्टि से इसे हम देख लें। भगवान कहते हैं कि देखो अर्जुन, जो बुढ़ापा और मृत्यु इन दोनों से मुक्ति पाने के लिए मेरा आश्रय लेकर साधना करता है, वे उस ब्रह्म को जान लेते हैं। वे समूचे अध्यात्म को जान लेते हैं और समस्त कर्म के ज्ञाता बन जाते हैं। और भी तुम्हें बताऊं अर्जुन, जो अधिभूत के साथ, अधिदैव के साथ, अधियज्ञ के साथ मुझे जानते हैं, वे मृत्यु के समय भी मुझे जानते रहते हैं। मृत्यु के समय भी मेरा बोध उनके भीतर बना रहता है। क्यों? क्योंकि उनका चित्त हर समय मेरे साथ युक्त होकर रहता है। ऐसा कहकर अध्याय समाप्त किया। अब अर्जुन ने सोचा कि भगवान ने ये सब क्या-क्या नए शब्द कह दिए। मानो यह एक तरीका है किसी बात को बढ़ाने का और किसी बात को बढ़ाकर तत्व को समझाने का। यह अपना पुराना तरीका है, चाहे वह कहानी लेखक हो, चाहे वह दर्शन का क्षेत्र हो। हमारी जो भारतीय विधा है उसमें यह प्रणाली मिलेगी। जैसे विष्णु शर्मा की लिखी कहानियां हैं, अरेबियन नाइट्स की कहानियों का आधार भी भारतीय कहानी कला है। वहां पर कहानी कला में क्या है, जैसे आप पढ़ेंगे ये कथाएं आपके सामने आती हैं। छोटी-छोटी कथाएं हितोपदेश के कथाएं हैं। कहानी के अंत में एक नई बात कह दी जाती है। जो सुन रहा है वह जिज्ञासावश पूछता है कि आपने बहुत सी बातें कही, पर उसमें अंतिम नई बात का अर्थ क्या है? यह कला यहाँ पर भी दिखाई देती है। अब यदि भगवान ने इतना कह दिया होता कि जो मेरा सहारा लेकर साधना करते हैं वे ब्रह्म को जान लेते हैं और बुढ़ापे और मृत्यु से उनका छुटकारा मिल जाता है, तो अर्जुन को पूछने लायक कोई बात ही नहीं रहती। पर भगवान ने चतुराई की। उन्होंने कहा कि वे उस ब्रह्म को जान लेते हैं, वे समस्त अध्यात्म को जान लेते हैं, वे समूचे कर्म को जान लेते हैं, और जो अधिभूत, अधिदैव और अधियज्ञ के साथ मुझे जानता है वह मृत्यु के समय भी मेरी याद बनाए रखता है। अर्जुन ने कहा, महाराज, यह आप कर्म, अध्यात्म, ब्रह्म की इतनी बातें कर रहे हैं, इन सब का क्या मतलब है आपका? इसको जरा समझा दीजिए। तो यहां से यह शुरू होता है आठवां अध्याय। मानो भगवान कृष्ण ने प्रश्न भी छोड़ दिया और अर्जुन उस प्रश्न को भगवान के सामने रखता है। क्या प्रश्न रखता है? अर्जुन उवाच, किं तद् ब्रह्म किमध्यात्मं किं कर्म पुरुषोत्तम, अधिभूतं च किं प्रोक्तम् अधिदैवं किमुच्यते, अधियज्ञः कथं कोत्र देहेऽस्मिन् मधुसूदन, प्रयाणकाले च कथं ज्ञेयोऽसि नियतात्मभिः। अर्जुन ने पूछा, हे पुरुषोत्तम, वह ब्रह्म क्या है, अध्यात्म क्या है, कर्म क्या है और अधिभूत किसे कहते हैं तथा अधिदैव किसे कहते हैं? हे मधुसूदन, इस देह में अधियज्ञ कौन है? इस देह में वह किस प्रकार में अवस्थित है और मरण काल में संयत चित्त व्यक्तियों के द्वारा आप किस प्रकार जानने में आते हैं? इन दोनों प्रश्नों का उत्तर हम अगले कक्ष में देखेंगे।